अगर हम हेल्थ के लिए कुछ करते हैं तो हमारी कोशिश होनी चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा हम उस चीज़ को नेचुरल फॉर्म में यूज करें। इसलिए aloevera आपके घर का लगा हुआ होना चाहिए, गमलों में लगा हुआ या फिर आपके गार्डन का लगा हुआ तो बेस्ट है। अदरवाइज़ आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप बाहर से परचेज़ कर सकते हो, ये बॉटल वाला भी आप यूज़ कर सकते हो। पतंजलि का अच्छा होता है और भी कई ब्रांड हैं, आप उनका यूज़ कर सकते हो, जो भी ब्रांड आपको सही लगे।
आइए अब जानते हैं aloevera juice ke phayde.
मैंने देखा है कि बहुत कम महिलाएँ ऐसी होती है जिन्हें यूट्रस, गर्भाशय से संबंधित कोई भी परेशानी नहीं है। ज़्यादातर सभी में मिलती है और यूट्रस के लिए aloevera रामबाण की तरह है। मेरा अपना एक्सपीरियंस रहा है जिसे मैं नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ। अभी हम जानते हैं aloevera के अन्य फ़ायदे।
aloevera में विटामिन्स, मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाए जाने के कारण ही यह हमारे शरीर में मौजूद स्वेलिंग को कम करने में सहायक है। साथ ही यह जख्म को भी बहुत जल्दी भरता है। अगर हम जल जाते हैं, कट जाते हैं, तब भी aloevera हम यूज़ करते हैं क्योंकि उससे रिकवरी होने में बहुत आसानी रहती है। अगर आप रोज़ खाली पेट aloe vera juice का सेवन करते हो तो सिर दर्द व तनाव में काफ़ी राहत पहुंचाता है। और बवासीर की शिकायत जिन लोगों को रहती है उसमें भी यह काफ़ी लाभकारी माना गया है। और सभी को पता है बाल और स्किन के लिए, चमड़ी के लिए बहुत अच्छा माना जाता है aloevera को। आपके बाल इससे घने चमकदार तो होंगे ही, साथ में स्किन की जो डलनेस और झुर्रियों से राहत पहुंचाता है। साथ ही यह अपने शरीर की पानी की पूर्ति करता है और इसी वजह से आपकी स्किन भी अच्छी चमकीली रहती है, चमकदार बनी रहती है। aloevera में काफ़ी ऐसे एंजाइम्स होते हैं जो आपकी पाचन प्रक्रिया को बेहतर बनाते हैं।
नेचुरल सी बात है, जब आपका पाचन तंत्र बेहतर तरीके से काम करने लगता है तो आप जो भी भोजन करते हो उसमें जो न्यूट्रिशंस होते हैं वह सब आपकी बॉडी को लगते हैं, मतलब गुण करते हैं और आपका ब्लड भी अच्छे से बनने लगता है। और यही वजह है कि aloevera आपको लंबे समय तक जवान बनाए रखता है।